Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे पालक की पूरी, जो बहुत ही हेल्दी होती है। छोटे बच्चे जनरली पालक की सब्ज़ी नहीं खाते हैं, तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे हमने ले ली है पालक, जिसको अच्छे से हमने वॉश कर लिया है। अभी हम उसको कट कर लेंगे। इसी प्रकार से हमें पालक को कट कर लेना है। और अभी हम उसको एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और बाकी बची हुई पालक है उसको भी हम कट करेंगे। और जो हमने मिक्सी जार में पालक रखी थी उसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे मैंने कट कर लिया है और ये हमारी पेस्ट बन चुकी है पालक की। तो यहाँ पे मैंने उसको एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। दूसरी जो पालक है उसकी भी हम पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दूसरी जो पालक थी उसकी भी पेस्ट बना दी है। और यहाँ पे पूरियाँ रेडी करने के लिए मैंने जो आटे ले लिए है, सूजी, फिर गेहूं का आटा और मैदा लिया है और बेसन लिया है। सारे आटे हम ऐड करेंगे। यहाँ पे मैदा थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में आपको रखना है। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ऐड करेंगे, रेड चिली पाउडर, थोड़ी सी हींग और यहाँ पे अजवाइन को मैंने मसल के इसमें ऐड कर दिया है। और हम उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक डो रेडी करेंगे। डो रेडी करते टाइम अगर आपको ये थोड़ी कंसिस्टेंसी है उसकी एकदम लूज़ लगती है तो आप थोड़ा और मैदा ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने और थोड़ा मैदा ऐड कर दिया है और फिर से मैं उसका बाइंडिंग कर दूँगी। आप ये जो आटा है उसमें मैदा ज़रूर से ऐड करिएगा। मैदे से जो बाइंडिंग है वो बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारा आटा रेडी हो चुका है और तेल से मैंने उसको चिकना भी बना दिया है। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी लोई ले ली है और उसको मैंने गोल करके उसको प्रेस कर दिया है और सूखे आटे में डीप कर दिया है। अभी उसमें से हम पूरियाँ रेडी करेंगे। तो एक बहुत ही बड़ी हम रोटी बेल लेंगे। इसमें से जो पूरियाँ हम बनाएंगे वो आधी golgappe बनाएंगे और आधी कड़क पूरी बनाएंगे, एकदम क्रिस्पी वाली। तो दो प्रकार की हम पूरियाँ बना लेंगे। और आप देख सकते हो ये जो रोटी मैं बेल रही हूँ वो दोनों तरफ अलग-अलग, मतलब एक साइड में बिल्कुल पतला बेल रही हूँ और एक साइड थोड़ा सा ठीक रख रही हूँ।
जहाँ पे हम पतला बेलेंगे और उसकी पूरियाँ बनाएंगे वो पार्ट एकदम क्रिस्पी बनेगा और जहाँ पे हम थोड़ा सा थिक रखेंगे वो उसके हम golgappe बनाएंगे। बिल्कुल ध्यान से आपको इसे बेलना है। फ्रेंड्स, ये हम छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें मैंने अदरक या फिर ग्रीन चिली ये कुछ भी ऐड नहीं किया है। अगर आप बड़े के लिए बनाते हो तो गार्लिक, अदरक की पेस्ट, रेड चिली सारी चीज़ें आप इसमें डाल सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये रोटी बहुत बड़ी साइज़ में मैंने रेडी कर दी है। अभी यहाँ पे मैंने एक ढक्कन ले लिया है। कोई भी बॉटल का आप ढक्कन ले सकते हैं। अगर आपके पास कुकीज़ कटर है तो आप वो यूज़ करिएगा। तो इसी प्रकार से हम उसको कट लगा देंगे और एक पूरी का शेप दे देंगे। आप देख सकते हो जहाँ पे मैंने पतला बेला है वहाँ पे पतली पूरी रेडी होगी और जहाँ पे मैंने थिक पार्ट रखा है वहाँ पे थिक पूरी होगी। तो ये एक्स्ट्रा पार्ट हम निकाल देंगे। आप चाहे तो छोटी छोटी लोइयाँ बना के भी पूरी रेडी कर सकते हो, लेकिन ये टेक्निक से आपकी जो पूरियाँ है वो सेम ही साइज़ में बनेगी। तो मैंने ये टेक्निक यूज़ की है। और फ्रेंड्स, आपने जैसे देखा कि मैंने यहाँ पे पालक की पेस्ट बना के डायरेक्ट बर्तन में ऐड कर दिया था और बाद में सारे आटे ऐड किए थे। लेकिन आप अगर फर्स्ट टाइम बना रहे हो तो आप पहले आटा ऐड कर दीजिएगा और बाद में थोड़ी थोड़ी पेस्ट ऐड करिएगा, क्योंकि जो पालक की पेस्ट होती है उसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है, वो खुद का पानी रिलीज़ करती है। तो आटा है वो एकदम मतलब लूज़ हो जाता है। तो ये बात आपको ख़ास ध्यान रखनी है कि जो पालक की पेस्ट है वो थोड़ी थोड़ी करके ही आपको ऐड करनी है, वरना आपका जो आटा है वो लूज़ हो जाएगा और जो पूरियाँ है वो परफेक्टली नहीं बन पाएगी। और आपका जो आटा है वो रेडी होने के बाद भी बहुत ही लूज़ हो जाता है, तो ये बात भी ध्यान रखिएगा। और ये जो पूरियाँ है उसके बाइंडिंग में मतलब आटा गूंदते टाइम आपको थोड़ा सा भी पानी ऐड नहीं करना है।
ये पेस्ट ऐड करेंगे तो उसी से ही ये जो आटा है वो रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने ऑयल को हीट होने के लिए रख दिया था और ऑयल मेरा हीट भी हो चुका है। तो यहाँ पे हम थोड़ी थोड़ी पूरियाँ ऐड कर देंगे और उसको फ्राई कर लेंगे। तो जैसे कि आप फ्रेंड्स देख सकते हो, कई सारी पूरियाँ हैं वो फूल रही है, golgappe रेडी हो रहे हैं और कई सारी जो पूरियाँ हैं वो क्रिस्पी रेडी हो रही है। इसी तरह से हमें इसको पलट लेना है थोड़ी देर के बाद और दोनों साइड अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो, ये जो हमारी पूरियाँ है वो अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है, कलर भी इसका चेंज हो चुका है। यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर नहीं यूज़ किया था ताकि ऑलरेडी इसका जो कलर है वो ग्रीन होता है। तो अभी हम ये पूरियाँ निकाल देते हैं और इसी प्रकार से सारी पूरियाँ को हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जो बाकी पूरियाँ हैं वो भी मैं यहाँ पे फ्राई कर रही हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो, जो थीक वाली पूरी है उसके ऊपर प्रेस करने से वो फूल रही है। उसके ऊपर अगर आप ऑयल डालेंगे तो भी वो अच्छे से फूल जाएंगी। तो इसी तरह से दूसरी पूरियाँ भी हमारी रेडी है। सारी पूरियाँ को हम इसी प्रकार से रेडी कर देंगे। और यहाँ पे मेरी पूरियाँ रेडी हो चुकी है, जिसको मैंने सर्व कर लिया है। छोटे बच्चे को आप टिफ़िन में भी ये दे सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो, देखने में बहुत ही यम्मी लग रही है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। और ऊपर से हम चाट मसाला स्प्रेड कर देते हैं। चाट मसाला से इसका जो टेस्ट है वो बढ़िया हो जाता है। तो चाट मसाला इसके ऊपर ज़रूर से स्प्रेड कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you for watching.